हेलो फ्रेंड आप सभी का स्वागत है आपकी इस यूटूब चैनेल पे जिसका नाम है ओल मिकेनिकल आइडिया और दोस्तो मेरा नाम है आंकोर दोस्तो तो आज हम बात करने वाले द्रिल मशिन के उपर हम कोई भी होल लगा के उसके अंदर ठ्रेट केसे लगा पाएंगे जि बड़ी आराम से भी हम ठ्रेट का सकते हैं उसकी जगह पे हमें कोई रेंज से जोर्ज वरदस्ती करके हमें बहुत ही ज्यादा परेशा नहीं होते हैं इसलिए आप ड्रिल मशिन के अंदर भी बहुत आराम से ठ्रेट बना पाएंगे दोस्तो तो उसके बारे मैं आप पुर कि मैं बात कहना चाता हूँ दोस्तो आज से मैं लेथ मशिन के उपर सारी की सारी पूरी की पूरी डिटेल में वीडियो बनाने वाला हूँ जिहां दोस्तो कहीं लोगों की कोमेट आये मेरे पास के सर्जी हमें लेथ मशिन या खेराद मशिन शिकना है जिहां दोस्तो हिंद मीचे से लेके उपर तक सारे पार्ट कैसे वर्क होता है किस किस टैप का वर्क होता है उसका स्टूल कैसे बने उसका स्टूल ग्राइणिंग कैसे करें उसमें कुन-कुन से कंपोनेट यूज होते हैं उसमें कुन-कुन से चीज लगाई जाती है मतलब में कुन-कुन से जोब लगाए जाए किस टैप से जोब मशिनिंग करें उसके बारे में पुरी के पुरी डीटेल में वीडियो बनाने वाला हूँ जी हां दोस्तों लेथ मशिन के उपर पुरी के पुरी उसके सायद मेरे हिसाब से एक दो तीन चार पांच ऐसे में पार्ट लगाऊंगा एक के बाद एक के बाद एक और पुरी के पुरी इंफ्रमेर्शन देने वाला हूँ दोस्तों आप सभी कोमेट मुझे मिल गए है मैं इसे कोई कोमेट का अगर रीप्लाइ ने मिले तो उसके लिए स्वरी दोस्तों है अभी और उस टाइम पे आपके लिए वीडियो में एडिटिंग कर रहा हूँ और बना रहा हूँ दोस्तों तो क्या है कि अब कहीं सारे दोस्त मेरे फ्रेंड ऐसे हैं जिनको लेफ मशिन चलाना नहीं आता है और वो लेफ मशिन सिखना चाहते है तो उसी के लिए आज में पूरे के पूरी लेफ मशिन के बारे में सारी की सारी इंफ्रमेशन देने वाला हूँ दोस्तों तो अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज बेले सब्सक्राइब कर दीजी बाद में लाइक का बटन दब दीजी और बेल को दबाना मत बूलना दोस्तों तो अब आगे चाके मैं जैसे ही अपने जोब के वीडियो छोड़ता हूँ तो छोड़ने वाला हूँ दोस्तों लेकिन उसके इलावा मैं हो सके उतने लेफ मशिन के उपर जोब मतलब में A to Z जानकारी लेफ मशिन के बारे म मैं पूरी के पूरी वीडियो बनाने वाला हूँ दोस्तों क्योंकि एक वीडियो में अगर मैं बनाऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी क्या है कि सारे पार्ट सारे जोब वर्क उसको मैं आपको डीटेल में बहुत अच्छी तरह से समझाने वाला हूँ उसक दोस्तो देख सकते हैं आप मेरे पास यहां पे मेरा एक जोब है जिसमें मैं आपको ट्रेडिंग दिखाने वाला हूँ दोस्तो तो इसमें मेरे को कुछ मापका तो क्यूलिशी नहीं है लेकिन आपको दिखाने के लिए वीडियो बनाने जा रहा हूँ दोस्तो तो यह जोब है इसको आप पेले सबसे पहले यहां पे वाइस में इस तरह से टाइड कर दीजी आप के पथ यूब बाद यहां से आप इसको हलका सा प्रेशर रखके यहां पर देख सकते हैं अलका प्रेसर रखके भी ग्रिलिंग कर सकते हैं बहुत प्रेसर मत दीजिए वरना यहां पे स्टूल टूपने की बहुत ही ज्यादा सी ज्यादा दिक्कत रहती है दोस्तो और हां दोस्तो अगर हो सके तो इसमें थोड़ा-थोड़ा गोटर डालते रही है ताके जो भी आपक का स्टूल जल्दी से खराब नहों हो और अच्छी तरह से आपका जोग बन पाए दोस्तों अब देख सकते हैं यहां पर मैंने घोल लगा दिया यहां पर आगे एक दो ठेटों किया हूँा है आप देख सकते हैं अभी में और एक वर लगा तो यहां पर सबस्टेश पर टाइप कर लिए मिसल को वोग दियां तो यहां पर थोड़ा थोड़ा पानी आप डालते रहना ताकि जिससे आपका स्टूल खराब ना हो दोस्तों तो दोस्तों यहां पर देख सकते कि बहुत ही आप हाँ से यह डिल हो रहा है दोस्तों और इसमें हम करHYब यह पनने के लिए यह मेरे पास करिब 11 mm का drill श्टूल है तो इसमें आराम से आपको उल लगा सकते हैं दोस्तो तो आप देख सकते हैं कि यहां पे कैसे उल लगा रहा हूं दोस्तो अब देख सकते हैं यहां पर यहां पर दोस्तों अब हम इसमें श्टेप लगाएंगे जी यहां दोस्तों आप देखा होगा दोस्तों इसे के टेश्टेप दोस्तों यहां से रेंज में पकड़ा के भी इसमें वोल लगा सकते हैं चूड़ी काट सकते हैं और यहां पर यहां पर यहां पर देख सकते हैं आइस्पीट का स्टेप हैं और यहां पर मैंने थोड़ा सा ग्रैंडिंग कर लिए ताकि हमारा ज तेल या प्रेटोल एंजिन का उयल मतलब में प्रेटोल एंजिन से जो निकला गया है उयल उपर लगाई है बहुत नी स्मूध और फिनिसिंग वाला आपको चूड़ी मिलेगी और आपका स्टाप जल्दी से खराब नहीं होगा याद रख लेना सर्चो तेल या फिर इसमें इंजिन का निकला हुआ निकला हुआ उयल ओ दोनों में से एक आप याँ पर लगा सकते हैं दोस्तों करें दोस्तों आप डेख सकते के हमारा कि हमने यहां पर सेट कर लिया है और आपने में मैंने हम चले से बोला था वेसे ही यहां पर थे आपके मेरे पास यह प्रेटोल का एंजिन का वेल, निकला वेल, वेल और यह ब्रस से में यहां पे स्टाफ को सबसे पेले, वेल लगा देता हूँ ताके हमारा स्टाफ जल्दी से खराब नहूं और चूड़ी अच्छी बने दोस्तों कि दोस्तों स्टाप लगाने के लिए आप अंदर बार अंदर बार थोड़ा-थोड़ा मश्म को चटका देते रहे हैं तो आपका बहुत अच्छी तरह से बन जाएगा देख रहे हैं इसे कैसे काम कर रहा हूं कि यह हो बेट तो दोस्तों आप देख सकते कि यहां पर आराम से मैंने यह चूड़ी मसिन के उपर काट दिये हैं और देख सकते कि यह चूड़ी में फिनिसिंग और फिटिंग दोनों भी अच्छी तरह से मिल रहा है दोस्तों तो आप भी इस तरह से मसिन के उपर चूड़ी लगा सकते हैं दोस्तो तो में दूसरी चुड़ी लगाने जा रहा हूं दोस्तो तो सबसे तेले आप ये स्टाप का सेंटर ले लिजिए मसिन में चोब लगाने बाद आपका सेंटर ले लिजी उसके बाद मसिन को यहाँ पर आप ओयल लगाना मत भूलना या तो सर्शो का तेल लगाना मत भूलना दोस्तो टेप के उपर और उसको यहाँ से आइस्ता आइस्ता करके ठ्रेट लगा सकते हैं दोसको चुड़ी काट सक और दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मैंने दूसरी चुड़ी भी आराम से काट ली है और पेली वाली भी यहां Is कोमेट में बताइए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिन जय भारत दोस्तों